अंजीर का नाम आपने जरूर सुना होगा, जो कि कमाल के फायदे देने वाला ड्राई फ्रूट है। लेकिन पुरुषों के लिए अंजीर खाना ज्यादा फायदेमंद होता है। अगर आप अंजीर के जबरदस्त फायदे प्राप्त करना चाहते हैं तो इसे खास वक्त पर खाएं ताकि आप इसका पूरा पोषण प्राप्त कर सकें। आइए जानते हैं कि किस वक्त अंजीर खाना चाहिए और उससे कौन से फायदे मिलते हैं। किस वक्त खाना चाहिए अंजीर? आयुर्वेद के मुताबिक अंजीर का सेवन सुबह के वक्त खाली पेट करना चाहिए। सुबह के समय सूखे मेवा खाने के लिए दो से तीन अंजीर को रात भर पानी में डुबोकर रखें। पानी में भीगने से अंजीर को अवशोषण आसान हो जाता है और शरीर पूरा पोषण प्राप्त कर लेता है। anjeer khane ke ज़बरदस्त fayde. अंजीर का सबसे ज्यादा सेवन सूखे रूप में किया जाता है। इसके अंदर प्रोटीन से लेकर dietary fibre, folate, niacin, riboflavin जैसे कई सारे पोषक तत्व होते हैं। पुरुषों को अंजीर से मिलने वाले फायदे। अंजीर में जिंक होता है, जो टेस्टोस्टेरोन सिंथेसिस के लिए जरूरी होता है, जिसकी वजह से जिंक की कमी के कारण टेस्टोस्टेरोन का स्तर गिरने लगता है और पुरुषों में बांझपन की समस्या और स्पर्म काउंट की कमी होने लगती है। इसलिए पुरुष इन समस्याओं को दूर करने के लिए अंजीर का सेवन कर सकते हैं। दिल का रखें ख्याल। अंजीर में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट आपके ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल रखने में मदद करता है। इसके अलावा यह हृदय स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा होता है। अंजीर शरीर में ट्राइग्लिसराइड्स के स्तर को कम करने में मदद कर सकता है, जो हृदय संबंधी समस्याओं का प्रमुख कारण है। हड्डियों को बनाए मजबूत। अंजीर में कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम, पोटेशियम आदि होते हैं, जो हड्डियों की तंदुरुस्ती के लिए बेहद लाभदायक होते हैं। ये सभी पोषक तत्व आपके हड्डियों को मजबूत बनाते हैं। हमारा शरीर खुद कैल्शियम प्रोड्यूस नहीं करता है, इसलिए ये बेहद ज़रूरी है कि आप कैल्शियम से भरपूर चीज़ों का सेवन करें। प्रजनन क्षमता बढ़ाता है। जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया कि अंजीर में जिंक, मैंगनीज, मैग्नीशियम और आयरन जैसे खनिजों का भंडार है। यह सभी तत्व प्रजनन स्वास्थ्य को बढ़ावा देते हैं। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और फाइबर हार्मोन असंतुलन और पीरियड्स के दौरान होने वाली समस्याओं में भी काफी कारगर है। महिलाओं को कमजोरी में भी अंजीर खाने की सलाह दी जाती है। शुगर के स्तर को कम करता है।
अंजीर में उच्च मात्रा में पोटेशियम होता है। यह आपके शरीर में शुगर के स्तर को नियंत्रित रखता है। अंजीर में मौजूद chlorogenic acid blood sugar level कम करने में मदद कर सकता है। आप सलाद और स्मूदी में कटे हुए अंजीर का इस्तेमाल कर सकते हैं। रक्तचाप को कम करता है। अंजीर में मौजूद पोटेशियम एक महत्वपूर्ण खनिज है। इसके नियमित सेवन से ब्लड प्रेशर को संतुलित रखने में मदद मिलती है। साथ ही यह सोडियम के हानिकारक प्रभावों को भी कम करता है, जो रक्तचाप के लिए बेहद नुकसानदेह है। हालांकि आजकल प्रोसेस्ड फूड बाजारों में ज्यादा मिलते हैं, इसलिए ये बेहद ज़रूरी है कि हम पोटेशियम से भरपूर आहार लें। कैसे और कब खाए भीगे अंजीर? भीगे हुए अंजीर स्वास्थ्य के लिए बेहद लाभदायक होते हैं। वैसे आप सूखे अंजीर भी खा सकते हैं, लेकिन भीगे अंजीर स्वास्थ्य के लिए ज्यादा लाभदायक होते हैं। अंजीर को आधे कप पानी में एक से दो अंजीर को रात भर भीगने दें और इसे सुबह खाली पेट में खा लें। इसके साथ आप बादाम, अखरोट और कुछ अन्य ड्राई फ्रूट्स भी भीगने दे सकते हैं। इससे आपके स्वास्थ्य को अनगिनत फायदे मिलेंगे। इसके अलावा भीगा हुआ अंजीर खाने से टाइप दो डायबिटीज में भी ब्लड ग्लूकोज लेवल को कंट्रोल किया जा सकता है। इसे आप स्मूदी या ओट्स के साथ भी खा सकते हैं। इसके अलावा आप अलग-अलग ड्राई फ्रूट्स के साथ भी अंजीर को मिलाकर खा सकते हैं। साथ ही आप अलग-अलग तरह के बीजों के साथ भिगोकर भी खा सकते हैं, जैसे कद्दू के बीज, चिया बीज और अलसी के साथ। भीगे अंजीर आपके शरीर को हाइड्रेट भी रखते हैं, इसलिए सूखे अंजीर की जगह भिगोए अंजीर ज्यादा लाभदायक होते हैं। अंजीर को अपने आहार में शामिल करके अपने लिए संपूर्ण पोषक तत्व प्राप्त कर सकते हैं। अंजीर को एंटीप्लेटलेट दवाओं के साथ नहीं लेना चाहिए, इससे आपका रक्तस्राव का खतरा बढ़ सकता है। साथ ही अगर आप अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं या प्रेग्नेंट हैं तो डॉक्टर की सलाह के बाद ही अंजीर का सेवन करें। इसके अलावा डायबिटीज के रोगियों को भी अंजीर खाने में परहेज बरतने की जरूरत है, जिनका शुगर लेवल कम रहता है, क्योंकि यह शुगर लेवल को और कम कर सकता है। अगर आपको कोई एलर्जी से संबंधित समस्या है तो आप अपने डॉक्टर के संपर्क के बाद ही अंजीर का सेवन करें, क्योंकि यह आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है।